Ladakh एक ट्रेलर था। जब आपकी न्यूज़ आती है शुरू में वो आप हाइलाइट्स देते ना, ये लद्दाख एक हाइलाइट्स थी इनके लिए। अब जो असली पिक्चर है वो जम्मू कश्मीर में चलनी है। बीजेपी अपनी होम टाउन सीट्स जो है वहाँ पे भी उनके हालात बहुत ख़राब होगी। और इस बार का जो जम्मू कश्मीर का इलेक्शन होगा, वोट परसेंटेज का आप देखेंगे, आप हैरान होंगे कि जो लीड होगी किसी भी कैंडिडेट के 10 से पंद्रह हज़ार नीचे लीड नहीं होने वाली। मैं समझता हूँ एलजी साहब का कसूर नहीं है। एलजी साहब के जो आगे पीछे लोग हैं वो उनको मिसगाइड कर रहे हैं। मैं एलजी साहब से गुजारिश करूँगा कि इन लोगों को तब्दील कीजिए। जो लोग आपके आगे पीछे हैं ये आपको गलत डेटा दे रहे हैं, ये अपनी पोजीशनें चाहते हैं, प्राइम पोजीशनें चाहते हैं, अच्छी जगह पोस्टिंगें चाहते हैं। देखिए, जो सही वक्त मौजूदा सरकार ढूंढ रही है, मुझे नहीं लगता वो वक्त आएगा। कभी इनका वक्त आने वाला नहीं है।
पांच रियासतों में असम्बली इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया, लेकिन जम्मू कश्मीर के लिए आज फिर से एक बुरी खबर है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के लिए जब सवाल पूछा गया तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से ये कहा गया कि अभी जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात करवाने का सही वक्त नहीं है, जब वक्त सही होगा तो हम जम्मू कश्मीर में भी असम्बली इंतखाबात का ऐलान कर देंगे। बहरहाल अभी हमारे साथ खुसूसी बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Ajaz Jaan साहब, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस से एक सीनियर लीडर हैं। इनसे बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर भाजपा को किस चीज़ का डर सता रहा है, क्योंकि जिस तरह से लद्दाख खुद मुख्तार तरक्याती कौंसिल के इंतखाबात हुए वहाँ पर भी भाजपा को करारी हार का सामना करना पड़ा और national conference largest single largest party उभर कर सामने आई जिसने बारह सीट्स वहाँ से हासिल की। अ, सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि अगर हम लद्दाख की बात करें तो लोगों ने फिर से एक बार नेशनल कॉन्फ्रेंस को सपोर्ट किया और नेशनल कॉन्फ्रेंस को जिता कर जो है फिर से सत्ता में।
देखिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं तमाम लद्दाख के वर्कर हजरात को और जीते हुए कैंडिडेट्स को, और सबसे बड़ी बात है कि डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्ला साहब और जनाब उमर अब्दुल्ला साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि जिनके एफ़र्ट्स, जिनकी कोशिशों से जो है कारगिल में हमारी कामयाबी हुई है और इंडिया अलायंस की का कामयाबी हुई है। जहाँ तक आपने बात कही इलेक्शंस का, मेरे भाई, अब कारगिल के रिज़ल्ट ने बता दिया है कि यहाँ पे हालात बीजेपी के लिए साजगार नहीं है, ठीक नहीं है। हिंदुस्तान जो पूरी दुनिया में मशहूर है डेमोक्रेसी के लिए, लेकिन बदकिस्मती ये है कि दो हज़ार चौदह से जब से बीजेपी सरकार आई तब से डेमोक्रेसी के अंदर जो डेमोक्रेटिक हक जम्मू कश्मीर के आवाम से वो छीना गया, क्योंकि बीजेपी अपनी ग्राउंड लूज़ कर चुकी है। वो अगर आज जम्मू कश्मीर के अंदर कहीं भी अपना इलेक्शन करेंगे तो मुझे, मैं आपको यकीनी कहूँ कि बीजेपी पाँच का आंकड़ा पार नहीं कर सकती।
नहीं, वो तो पचास का दावा कर रहे थे। क्या लगता है कि अब जिस तरह से लद्दाख में इलेक्शंस हुए, क्या जम्मू कश्मीर में अब वो पचास के पार जा पाएंगे?
देखिए, पचास तो बहुत बड़ा नंबर है, पाँच को अगर वो पार कर लें तो मैं समझता हूँ उनके लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के अंदर जो उनके 25 नुमाइंदे जीत के आए हैं, आज उनके जो कॉन्स्टिट्यूंसी सेगमेंट्स हैं वहाँ के लोग भी उनको कोस रहे हैं कि किन लोगों को हमने बना के भेजा। गवर्नमेंट हो या ना हो, हुकूमत हो या ना हो, लेकिन एक जीता हुआ नुमाइंदा जो कभी एक बार भी जीता हुआ लोगों की बात करता है, आवाम की बात करता है, लेकिन वो 25 के 25 नुमाइंदे इस कदर चुप करके होके बैठ गए हैं जैसे उनको किसी ने हिदायत दी हो कि भाई आपने अपने मुंह से बात नहीं करनी है। और जब भी वो बात करते हैं वो आवाम के ख़िलाफ़ बात करते हैं, जिसका एक छोटी सी मिसाल आपको हाल ही टोल प्लाजा में देखे हुई। लोगों ने उसके बाद डिप्टी चीफ मिनिस्टर के घर का घेराव किया, जो हमारे फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे उनका किया, कविंदर गुप्ता जी का। तो मैं समझता हूँ कि ये डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होना चाहिए। और बीजेपी की भी समझ नहीं आती, एक तरफ से ऐलान किया इन्होंने, जी ट्वेंटी करवाया, इतना पूरी दुनिया के यहाँ पे एम्बेसडर्स आए, बाहर के जो लोग हैं वो आए, उन्होंने देखा और उन्होंने कहा, पूरी दुनिया में इन्होंने बात की कि आज जम्मू कश्मीर में जो है तरक्की का जो है दौर चल रहा है।
तब हालात ठीक थे, अब जब इंतखाबात की बारी आती है तो तब सिक्योरिटी रीज़न क्यों बताया?
वही मैं बता रहा हूँ कि इन्होंने तब जी ट्वेंटी के बाद बताया कि जम्मू कश्मीर में हालात ठीक हैं, जम्मू कश्मीर में तरक्की हो रही है, जम्मू कश्मीर की आवाम जो है वो खुश है, जम्मू कश्मीर की आवाम चाहती है कि यहाँ जल्द से जल्द जो है वो बहाली हो। लेकिन अगर एक महीना पहले जी ट्वेंटी कराते हुए सब कुछ ठीक था, तो जब इलेक्शन का नाम सुनते हैं तो ना जाने क्यों बीजेपी को बुखार आ जाता।
आज पांच रियासतों में असम्बली इंतखाबात का ऐलान किया गया, वहाँ पर सात नवंबर से इंतखाबात शुरू हो जाएंगे। जब जम्मू कश्मीर को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जब सही वक्त आएगा तब जम्मू कश्मीर में भी इलेक्शन करवाए करवाए जाएंगे। वो सही वक्त आएगा कब?
देखिए, जो सही वक्त मौजूदा सरकार ढूंढ रही है, मुझे नहीं लगता वो वक्त आएगा। कभी इनका वक्त आने वाला नहीं है। मैं फिर से कहूँगा, अगर इनको असेंबली इलेक्शन में डर लगता है तो ये आ जाएं, पंचायत का इलेक्शन करवा लें। अगर पंचायत के इलेक्शन में
फिलहाल तो वो भी डेफर किए गए हैं, फिलहाल ये कहा जा रहा है कि पहले पार्लियामेंट्री इलेक्शन से यहाँ करवाएं।
मैं वही आपको कह रहा हूँ कि जहाँ इनको दिल करे, जिस इलाके में इनको दिल करे इलेक्शन करने का, ये इलेक्शन वहाँ पे करवाएं और देख लें कि इनकी मजबूती कहाँ पे है, ये कहाँ स्टैंड करते हैं, क्या इनकी मौजूदा हालात हैं। आने वाला वक्त जो है वो बीजे के बीजेपी के लिए बड़ा मुश्किल भरा वक्त है। जम्मू कश्मीर को दूर बात रही, मुझे लगता है पूरे हिंदुस्तान में इनका अब नामो निशान।
कुछ उम्मीदें हैं कि लद्दाख की तरह जम्मू कश्मीर में भी नेशनल कॉन्फ्रेंस उभर कर सामने आएगी?
देखिए, Ladakh Eik Trailer Tha, जब आपकी न्यूज़ आती है शुरू में वो आप हाइलाइट्स देते ना, ये लद्दाख एक हाइलाइट्स थी इनके लिए। अब जो असली पिक्चर है वो जम्मू कश्मीर में चलनी है।
लेकिन यहाँ पर तो इंतखाबात के कहीं दूर दूर तक आसार नज़र नहीं आ रहे।
देखिए, मैं ख़ास करके कहूँगा कि बीजेपी के जो प्रेसिडेंट हैं वो खित्ता पीर पंजाल से, तो बड़े अच्छे इंसान हैं। तो मैं आपने डीडीसी इलेक्शन में देखा उनके इलाकों में क्या हाल है। मैं फिर से कहूँगा कि जिस दिन वो इलेक्शन करेंगे, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि बीजेपी अपनी होम टाउन सीट्स जो हैं वहाँ पे भी उनके हालात बहुत ख़राब होगी। और इस बार का जो जम्मू कश्मीर का इलेक्शन होगा, वोट परसेंटेज का आप देखेंगे, आप हैरान होंगे कि जो लीड होगी किसी भी कैंडिडेट के 10 से पंद्रह हज़ार नीचे लीड नहीं होने वाली है। तो बुरे तरीके से बीजेपी।
रविंद्र रैना साहब कह रहे हैं पार्लियामेंट्री इलेक्शन हम करवाने जा रहे हैं और पहले दो सीटें थी, अब हम इस बार तीन सीटें जो है वो पार्लियामेंट्री सीट्स हासिल करेंगे।
चलो, अब एक उन्होंने लद्दाख में देख लिया, देख लीजिए अभी इसका इलेक्शन भी आने वाला है, पार्लियामेंट का तो इलेक्शन करवाएंगे ही, तो आपको पार्लियामेंट इलेक्शन में आपको पूरा डिटेल आ जाएगी कि बीजेपी कहाँ पे है, बीजेपी का कहाँ पे है। अगर मैं अपने डिस्ट्रिक्ट की बात करूँ तो मुझे नहीं लगता वहाँ बीजेपी 10 से 12 परसेंट से ऊपर चढ़ सकती है। तो बीजेपी के जो आने वाले दिनों में हालात ज़मीन खिसकती हुई जा रही है और उसमें एक सबसे बड़ी वजूहात है। आज जब आप टीवी पे देखते हैं कि गवर्नर साहब वीडियो कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, मैं पहले भी मैंने बात की आपके मीडिया के हवाले से, मैं गवर्नर साहब से हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूँ कि अपनी ये वीडियो कॉन्फ्रेंस का सिस्टम बंद कर दीजिए, क्योंकि जिस दिन आप अपनी वीडियो कॉन्फ्रेंस रखते हैं उससे तीन दिन पहले डिस्ट्रिक्ट की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो सारा काम बंद कर देते हैं, लोगों से नहीं मिलते हैं। अवाम गांव से एक आदमी पचास किलोमीटर चल के आता है तो वहाँ तहसील लेवल हो, बीडीओ लेवल हो या किसी इंजीनियर लेवल पे हो, जब वहाँ पे वो आदमी आके वहाँ बात करता है कि जनाब आ, मेरा ये काम है, तो उसको एडमिनिस्ट्रेशन वाले कहते हैं कि जनाब तीन दिन के बाद गवर्नर साहब की मीटिंग है, हमने उनके लिए डेटा बनाना है जो हमने उनको दिखाना है। तो वो एक फ़र्जी डेटा जो है तैयार किया जाता है, उनको दिखाया जाता है और तीन दिन वो और एक वो चार दिन जो हमारे आम आदमी है, जो काम सौ रुपये में हो सकता था एक आम आदमी को आज दो हज़ार रुपये लगता है। महीने में चार चक्कर लगाने पड़ते हैं, डीसी ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में वहाँ जाना पड़ता है और बहुत बड़ी जो है मुश्किलात लोगों को।
एलजी साहब ने तो ये भी कहा था कि यहाँ की अस्सी फीसद अवाम चाहती ही नहीं कि इलेक्शन हो।
उसमें मैं समझता हूँ एलजी साहब का कसूर नहीं है। एलजी साहब के जो आगे पीछे लोग हैं वो उनको मिसगाइड कर रहे हैं।
मिसगाइड कर।
मैं एलजी साहब से गुजारिश करूँगा कि इन लोगों को तब्दील कीजिए, जो लोग आपके आगे पीछे हैं ये आपको गलत डेटा दे रहे हैं, ये अपनी पोजीशनें चाहते हैं, प्राइम पोजीशनें चाहते हैं, अच्छी जगह पोस्टिंगें चाहते हैं, उस वजह से इनको जो है वो।
जान साहब, एक आखिरी आखिरी सवाल जानना चाहूँगा। कल यानी दस अक्टूबर को प्रोटेस्ट की कॉल दी गई थी अपोजिशन पार्टीज़ की, क्या कल वो प्रोटेस्ट होगा?
देखिए, प्रोटेस्ट पे मैं आपको ये बताऊं कि परमिशंस के लिए अप्लाई किया हुआ है, आ, जो हमारे सीनियर हजरात हैं उन्होंने अप्लाई किया हुआ है, तो मुझे लगता है परमिशन आ जाएगी वहाँ पे और जब वो आ जाएगी तो मुझे लगता है एक पीसफुल प्रोटेस्ट करने में कोई हर्ज नहीं है, कोई मुश्किलात नहीं है। और बीजेपी खुद देख लेगी कि आवाम क्या चाहती है, जो आवाम चाहती है वो उनके सामने आ जाएगा, आईने की तरह उनके सामने आ जाएगा। कुछ इलेक्शन में आ गया, कुछ ऐसे आ गया।
चलो, बहुत बहुत शुक्रिया। Ajaz Jaan साहब थे हमारे साथ, जिन्होंने मुख्तलिफ मसाइल को लेकर हमारे साथ बातचीत की। आप लोगों की क्या कुछ राय है, आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।